नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप। मैं हूँ आपके साथ पल्लवी सिंह। स्वागत है आपका मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ बुलेटिन में। शुरुआत करेंगे छत्तीसगढ़ से, जहाँ मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जशपुर में अवैध रेत खनन पर रोक लगाने के लिए सख्त निर्देश दे चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद जिले में अवैध रेत खनन का कारोबार जमकर फल और फूल रहा है। रसूखदार लोग नदी में पोकलेन लगाकर अवैध रेत खनन करवा रहे हैं और यही नहीं बल्कि रेत का उपयोग नेशनल हाईवे के निर्माण कार्य में भी किया जा रहा है। इसी बीच प्रशासन आँखें मूंद कर बैठा है या यूँ कहें कि नेताओं के संरक्षण की वजह से नतमस्तक है। इसे लेकर अब स्थानीय जनप्रतिनिधियों ने प्रशासन की कार्यप्रणाली पर सवालिया निशान खड़े कर दिए हैं। दरअसल कुछ दिनों पहले ही पूरे छत्तीसगढ़ में अवैध परिवहन के मामले में सैकड़ों कार्रवाई की गई थी, चाहे वो अवैध मिट्टी हो या अवैध कोयला इसका कारोबार हो। लेकिन प्रदेश के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के आदेश के बाद जशपुर जिला प्रशासन ने भी जिले में अवैध रेत खनन के छोटे मामलों पर दर्जनों कार्रवाई की और अपनी पीठ थपथपाई। लेकिन अब आलम यह है कि प्रशासन के नाक के नीचे जिले में मुख्यमंत्री के आदेश की खुलेआम धज्जियाँ उड़ाई जा रही है और अवैध रेत खनन का कारोबार किया जा रहा है। तो वहीं इस पूरे मामले को लेकर कांसाबेल तहसीलदार सूर्यकांत साय का कहना है कि समय समय पर शासन प्रशासन से जो निर्देश प्राप्त होते हैं उसके आधार पर हम लोग अवैध खनन करने वालों पर कार्रवाई करते हैं। लगभग महीना भर पहले ही अवैध खनन पर कार्रवाई की गई थी और सभी अवैध खनन स्थानों को चिन्हित करके उस पर रोक लगाई गई थी, लेकिन आज सूचना मिली है और उस पर त्वरित कार्रवाई की जाएगी। अगर गैरकानूनी तरीके से खनन किया जा रहा है तो उसमें निश्चित रूप से ही कार्रवाई की जाएगी। और सरकार के दो साल पूरे होने पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ब्यूरोक्रेट्स को चेतावनी दे दी है। उन्होंने कहा है कि हाँ, सरकार हमारे हिसाब से चलेगी, जिसे दिक्कत हो बता दें, बदलने में देर नहीं लगेगी। साथ ही सभी मंत्रियों को भी वीकली इंस्पेक्शन की बात की जाए तो वीकली एक्शन प्लान बनाने के निर्देश दिए गए हैं CM की तरफ से। और मुख्यमंत्री ने बुधवार की रात को ही मंत्रालय में कैबिनेट मंत्री और आला अफसरों की एक बैठक की थी। इस दौरान CM शिवराज ने कहा कि आज के ही दिन यानी 23 मार्च को दो साल पहले शपथ लेने के बाद इसी समय इसी सभा में इसी सभा कक्ष में कोविड की बैठक ली गई थी और आज फिर इसी जगह एक बैठक ले रहा हूं। कोविड से 500 से ज्यादा बैठकें की। CM ने कहा कि दो साल बाद फिर से विकल्प लें, जो भी सुधार की जरूरत है उसे करें। CM ने आगे कलेक्टर, एसपी और अन्य अफसरों को साफ शब्दों में कहा कि मैंने जो निर्देश दिए हैं उनका पालन करें। शिवराज ने यह भी कहा कि मैं परिश्रम का परिकाष्ठा करता हूं और आप भी प्रदेश को बेहतर बनाने में कसर नहीं छोड़ेंगे। मुख्यमंत्री 8 अप्रैल को कलेक्टर कमिश्नर के साथ बैठक करेंगे। और बता दें आपको कि शिवराज ने मंत्रियों से कहा कि हम सभी पचमढ़ी में बैठने वाले हैं और जो बजट में है उसके अनुसार सभी रोड मैप तैयार करें। सभी का रोड मैप मुझे चाहिए। CM ने चार तरह के एक्शन प्लान बनाने के भी निर्देश दिए। वीकली एक्शन प्लान में बताना होगा कि वो किस सप्ताह में क्या करेंगे। इसके अलावा मासिक, त्रैमासिक और अर्धवार्षिक के साथ ही वार्षिक एक्शन प्लान भी तैयार करने को कहा गया। ये प्लान CM डैशबोर्ड में डालेंगे ताकि गुणवत्तापूर्वक और समय पर काम किया जा सके। और मध्य प्रदेश के CM शिवराज सिंह चौहान ने गरीबों के अनाज में गड़बड़ी करने वालों को कड़ी चेतावनी दे दी है। उन्होंने कहा कि शिकायत सही पाए जाने पर दोषियों के घर खोदकर मैदान बना दिए जाएँगे। CM शिवराज भोपाल में बीजेपी सरकार के कार्यालय में और दो साल पूरा होने के लिए आयोजित किए गए एक कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। कार्यक्रम का आयोजन छौला चंदबड़ी मैदान में किया गया था। गौरतलब है कि मध्य प्रदेश में CM शिवराज सिंह चौहान का चौथा कार्यकाल ये चालू ही जारी है और ऐसे में चौथे कार्यकाल के दो साल पूरे होने पर बीजेपी लोक कल्याण दिवस मना रही है। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए CM शिवराज सिंह चौहान ने सख्त लहजे में कहा कि गरीबों के अनाज में गड़बड़ी बर्दाश्त नहीं की जाएगी, आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कराया जाएगा और उन्होंने ये भी कह दिया कि दो सालों में चैन से मैं नहीं बैठा हूं। बता दें कि शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि CM पद की शपथ लेने के साथ ही कोरोना ने महामारी का रूप ले लिया था। शपथ लेते ही मैं रात आठ बजे वल्लभ भवन पहुँच गया। इन दो वर्षों में जनता के लिए काम करता रहा और हमारी सरकार सबकी है, लेकिन सबसे पहले गरीबों के लिए है। जमीन पानी सबके लिए है। रोटी कपड़ा मकान रोजगार का इंतजाम करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे। तो वहीं नर्मदापुरम जिले के तवान नगर में एक कार्यक्रम के दौरान शिवराज सरकार के दो मंत्रियों के बीच एक रोचक संवाद हुआ है। मंच पर कृषि मंत्री कमल पटेल का संबोधन चल रहा था, लेकिन इस दौरान जल संसाधन मंत्री तुलसी सिलावट मंच से उतरकर जाने लगे। इस पर मंत्री कमल पटेल ने उन्हें रोका। उन्हें मंत्री तुलसी सिलावट से कहा कि ऐसी भी क्या जल्दी है, बैठक तो हो जाएगी, अपने बैठक अपने पीछे होती है और अपन बैठक के पीछे नहीं। उन्होंने इस अंदाज पर जिस तरह से बात कही, उनके अंदाज पर ठहाके लगने लगे। मंत्री तुलसी सिलावट को विभागीय बैठक के लिए भोपाल जाना था। बैठक में देरी ना हो जाए, इसीलिए तुलसी सिलावट मंच से उठकर जाने लगे। उस समय कृषि मंत्री कमल पटेल संबोधित कर रहे थे। जैसे ही सिलावट उठकर कमल पटेल ने उन्हें रोक लिया और ऐसा दो बार हुआ। पहली बार जब मंत्री तुलसी सिलावट उठने लगे तो मंत्री कमल पटेल ने कहा, दो मिनट रुको भाई, चिंता मत करो, बैठो जरा, हाँ चल रहे हैं पांच मिनट, ये किसानों के हित की बात है, सरकार ने जो किया वो बताना तो पड़ेगा ना। दूसरी बार जब वो उठने लगे, तुलसी सिलावट उठकर जाने लगे, तो फिर से एक बार कमल पटेल ने कहा कि तुलसी भैया इतनी जल्दी जाने की नहीं होनी चाहिए, आपको नहीं जाने देंगे।
बैठक हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, अपने पीछे बैठक होगी, अपने बैठक के पीछे थोड़ी होते हैं। बता दें कि कार्यक्रम के दौरान मंत्री कमल पटेल ने यह भी कहा कि हमारा क्षेत्र है, आप आए आपकी मर्जी से, पर जाएँगे हमारी मर्जी से। मुझे भी चलना है, पांच मिनट बैठो जरा, चिंता मत करो। आखिर में जल संसाधन मंत्री सिलावट वापस बैठ गए और कृषि मंत्री का भाषण पूरा होने के बाद उन्हें गुलदस्ता देकर ही भोपाल रवाना किया गया। रुक करेंगे अगली खबर की ओर, जो कि नर्मदापुरम से है, जहां पर आपको बता दें कि तवानगर में बुधवार को मध्य प्रदेश के कृषि मंत्री कमल पटेल ने नाच गाकर तवा महोत्सव का आनंद लिया है। उत्सव में तवा डैम ने किया कमाल और किसान हुए मालामाल। इस गीत पर कृषि मंत्री पटेल ने खूब डांस किया। बता दें कि हरदा और नर्मदापुरम जिले में ग्रीष्मकालीन मूंग फसल के लिए नहर से पानी छोड़ने एक दिन के तत्वा महोत्सव का आयोजन किया गया था और उत्सव में समापन पर संगीत मंडल द्वारा गीत की प्रस्तुतियां दी गई। जैसे ही तवा डैम ने किया कमाल, किसान हुए मालामाल गीत शुरू हुआ, कृषि मंत्री कमल पटेल खुद को रोक नहीं पाए और मंच पर हाथ हिलाते हुए नाचते रहे। इस दौरान नाचते नाचते कृषि मंत्री पटेल मंच से उतरकर गीत गा रही संगीत मंडली के पास पहुंच गए। नाचते हुए वो गीत संगीत बजा रहे मंडल के सदस्यों के ऊपर मंत्री पटेल ने भी लिफाफे न्यौछावर किए। लिफाफों में रुपए रखे गए थे। तवा महोत्सव में जल संसाधन मंत्री तुलसीराम सिलावट, सोहागपुर विधायक विजयपाल सिंह, जल संसाधन विभाग के अधिकारी कर्मचारी और सभी लोग मौजूद थे। और इंदौर के किशनगंज में बुधवार की देर रात भाजपा नेता के बेटे की हत्या कर दी गई। इसके बाद गुस्साए लोगों ने नेशनल हाईवे को जाम कर दिया और ट्रक में आग लगा दी है। बता दें आपको कि उन्होंने मीडिया कर्मियों पर भी हमला किया और पुलिसकर्मियों के साथ भी मारपीट की गई। क्षेत्र में बढ़ते तनाव को देखते हुए भारी पुलिस बल को तैनात कर दिया गया है और ये घटना के बाद भाजपा और कांग्रेस के नेता भी वहां पहुंच गए हैं। जानकारों के अनुसार किशनगंज के पिगड़बर इलाके में बुधवार की देर रात सुजीत ठाकुर अपने दोस्तों के साथ रऊ की होटल से लौट रहे थे, तो वहीं जमीन पर हो रही बोरिंग के लेकर वो पास पहुंचे और पास में रहने वाले कुलदीप पावर ने धूल कम उड़ाने के लिए कहा। इस पर सुजीत और कुलदीप का विवाद हो गया। सुजीत ने महू से कुछ लोग को बुलवा लिया और सभी ने मिलकर कुलदीप पर हमला कर दिया है। तो वहीं भागते हुए फोर लेन तक वो आ गया और यहाँ पहले से मौजूद हथियारबंद लोगों ने हमला कर दिया, जिसमें सुजीत के पेट में और सीने में चाकू मारे गए और इससे उनकी मौत हो गई। हमले में पिंटू, वीरेंद्र, माधु चौहान, जगदीप चौहान, कुलदीप पावर और धर्मेंद्र जनवार घायल हुए हैं। सभी को गंभीर हालत में चौथराम अस्पताल में भर्ती कराया गया। तो वहीं सुजीत भाजपा के पूर्व ग्रामीण उपाध्यक्ष उदल सिंह ठाकुर का बेटा है। बता दें आपको कि किशनगंज में एक तरफ रऊ तो दूसरी तरफ सोनवाई टोल तक दो घंटे तक करीब सात किलोमीटर लंबा जाम लग गया। रात भर अंधेरे का फायदा उठाकर ग्रामीणों ने लोगों की गाड़ियों में तोड़फोड़ की, उनसे मारपीट भी की गई और एक ट्रक में अगजनी कर दी गई। इसका वीडियो बनाया गया और वीडियो बना रहे लोगों के मोबाइल छीन कर भी फेंक दिए गए। भीड़ को तितर बितर करने के लिए आँसू गैस के गोले छोड़े गए और इसके बाद पुलिस ने जाम खुलवाया। इस घटना को लेकर पुलिसकर्मी और मीडियाकर्मी भी घायल हो गए हैं। देर रात तक पुलिस के वरिष्ठ अधिकारी पूरे मामले पर नजर बनाए हुए हैं। और बालौदा बाजार से भी खबर सामने आ रही है, जो जिले में मासूमों की हुई अंधे कत्ल की गुत्थी अब सुलझ गई है। इसमें चार बच्चों को इस मामले में गिरफ्तार किया गया। आपको बता दें कि किबलौदा बाजार जिले में कसडोल में 48 घंटे पहले संदिग्ध परिस्थितियों में दो बच्चों की लाश मिली थी, जिस पर बलौदा बाजार पुलिस सक्रिय रूप से जांच कर रही थी। जांच के दौरान इस मामले में बड़ौदा बाजार पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। इस अंधे कत्ल की गुत्थी सुलझाते हुए पूरे घटना को अंजाम देने वाले चार बालकों को गिरफ्तार कर लिया गया। इनमें से एक बच्चा 11 साल का है तो दूसरा बच्चा 12 साल का बताया जा रहा है और दो बच्चे 14 साल के बताए गए।
भाग रहा था, उसके पीछे भी लड़के गए, उसको भी डंडे से मारा, तो इतने में उसकी डेथ हो गई, खत्म हो गया। तो उसको लेकर के आए और उसने बताया कि ये तो इसकी डेथ हो गई है। दूसरा बच्चा जो बेहोश था उसको बताया कि तुम किसी को नहीं बताओगे, लेकिन उस बच्चे ने कहा कि मैं घर में जाके बताऊंगा। तो इस बात को देखते हुए फिर उसको भी उसी वक्त उन लोगों ने डंडे से मारा सर पे, जिससे उसकी भी डेथ हो गई। और उसके बाद ये चारों बच्चे उन बॉडी को वहीं छोड़ के फिर वहाँ से भाग गए। और <clears throat> चूँकि इस पूरे घटनाक्रम में हमारी सभी टीमों ने काफ़ी मेहनत किया है और जो टीमें बनाई गई थी इसमें भाटापारा शहर के ग्रामीण के थाना प्रभारी रोशन राजपूत, महेश ध्रुव, इसके अलावा जो अरुण साहू गिधौरी थाना प्रभारी उनके जो पूर्व में रहे हैं, साइबर सेल की टीम और अन्य थाना प्रभारी जो लोकल थाना प्रभारी और एस डी सुभाष दास हैं, एडिशनल एस पी पीताम्बर के निर्देशन में लगातार कार्रवाई की है।
और अब रुख करेंगे छत्तीसगढ़ की ओर, जहां छत्तीसगढ़ की महासमुंद पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है, जहां बिना नंबर प्लेट की 11 चोरी की मोटरसाइकिल के साथ एक शातिर चोर को गिरफ्तार किया गया। तो वहीं आपको बता दें कि ये पूरा मामला सरायपाली थाने का है, जहां पर सरायपाली पुलिस और साइबर सेल की संयुक्त टीम ने चोरी की 11 नग बिना नंबर के नंबर प्लेट वाली मोटरसाइकिल के साथ एक शातिर चोर घनश्याम पटेल उर्फ बाटा को गिरफ्तार कर लिया है। जहां ये शातिर चोर महासमुंद जिले में ही नहीं बल्कि छत्तीसगढ़ के कई जिलों से लगातार मोटरसाइकिल चोरी कर बेचा करते थे। इसे सरायपाली पुलिस टीम ने गिरफ्तार कर उस पर एफआईआर और न्यायिक रिमांड के लिए भेज दिया है।
महासमुंद जिले के वन कर्मचारी और अधिकारी अपनी 12 सूत्रीय मांगों को लेकर 21 मार्च से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए हैं, जिससे एक ओर जहां वन विभाग का कार्य प्रभावित हो रहा है तो वहीं दूसरी ओर वनों की सुरक्षा को लेकर अधिकारी भी चिंतित हैं। वर्तमान समय में भीषण गर्मी को देखते हुए जहां लगातार वनों में आग लगने का अधिक मामला सामने आ रहे हैं, तो वहीं वनों की अवैध कटाई को लेकर भी संभावना जताई जा रही है। ऐसे में वन अधिकारी और कर्मचारियों के हड़ताल पर चले जाने से काफी समस्याएं सामने आ रही हैं। हालांकि वन विभाग के बड़े अधिकारियों का यह कहना है कि इनके हड़ताल में चले जाने के कारण वैकल्पिक व्यवस्था के रूप में कुछ अतिरिक्त स्टाफ की व्यवस्था कर दी गई है।
इसमें हमारा जो प्रमुख मांगे हैं वो पूर्ण नहीं हुआ है, जिसके लिए शासन को अल्टीमेटम दिया गया था कि इस तारीख तक हमारा मांग पूरा होना चाहिए। इक्कीस तारीख, बीस तारीख डेट दिया गया था कि इस तारीख तक हमें हमारी जो मांगे हैं, बारह सूत्री मांगे पूर्ण किया जाए, लेकिन मांग पूरा नहीं हुआ। इस कारण हम 21 तारीख से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर हैं। हमारे जो प्रमुख मांगे हैं वो तीस पचास की दर से जो 2003 से भर्ती हुए हैं उनका वेतनमान पूर्ण किया जाए और दूसरा है सम्मानजनक वेतनमान, ये हमारी प्रमुख मांगे। इसमें हमारा जो।